सभी को नमस्कार। आज हम स्फीति में बारिश इसके प्रश्नोत्तर कर रहे हैं। इसमें मैं प्रश्नोत्तरों की व्याख्या भी साथ साथ बता रही हूँ। तो इसमें पहला प्रश्न है, इतिहास में स्फीति का वर्णन नहीं मिलता क्यों? स्फीति जो है भौगोलिक और प्राकृतिक रूप से ऐसे स्थान पर स्थित है जहाँ पर ऐसा वातावरण नहीं है कि लोग खुलकर जीवन यापन कर सकें, यानी कि वहाँ पर पूरे वर्ष जो वर्षा है वह कम होती है, नाममात्र होती है और वहाँ पर पूरे साल ज़्यादातर बर्फ़ रहती है। इसलिए ऐसा होता है कि वहाँ ऐसे इतिहास उपलब्ध नहीं होता है कि उसके बारे में कुछ चर्चा की जाए। स्पीति में जनजीवन बहुत ही सीमित है, वहाँ खुलकर रहने योग्य स्थितियाँ नहीं हैं। आठ नौ महीने बर्फ़ रहती है, जिसके कारण बाहर निकलना भी कठिन होता है, मुश्किल होता है। कठिनता से तीन चार महीने बसंत ऋतु आती है। इतने कम समय में स्पीति का जनजीवन सामान्य नहीं हो पाता है, यानी कि वो अपना जीवन जो है अच्छे से नहीं जी पाते हैं जिस तरह से मैदानों में जीते हैं। और वहाँ के पहाड़ भी इतने विकसित नहीं हैं, ना ही रास्ते हैं, ना संचार के आधुनिक साधन हैं, यानी कि टेलीफोन है, मोबाइल है और संचार के जो साधन हैं, इंटरनेट के साधन हैं, वह भी नहीं हैं। इसलिए यहाँ कोई उल्लेखनीय घटनाएं नहीं हुई। सेकंड हमारा क्वेश्चन है, स्पीति के लोग जीवन यापन के लिए किन कठिनाइयों का सामना करते हैं, यानी उन्हें क्या क्या मुश्किलें आती हैं जीवन जीने के लिए। तो जैसा कि पहले बताया था कि वहाँ इंटरनेट के साधन भी नहीं हैं और अधिकांश समय तक बर्फ़ पड़ती रहती है, इसलिए स्पीति के लोग जीवन यापन के लिए सब प्रकार की कठिनाइयों को झेलते हैं। वे संचार के साधनों से रहित हैं, बिजली, सड़क, दूरभाष आदि से भी रहित हैं। वहाँ न हरियाली होती है न पेड़ होते हैं, वहाँ वर्षा भी नहीं है, इसलिए फसलें भी बहुत कम होती हैं। वर्ष में एक बार बाजरा, गेहूँ, मटर, सरसों की फसल होती है और वहाँ किसी प्रकार के फल पैदा नहीं होते। न ही घर को गर्म रखने के लिए लकड़ी पैदा होती है। वहाँ की चोटियाँ चौदह हज़ार से इक्कीस हज़ार फीट ऊंची और दुर्गम हैं। दुर्गम किसे कहते हैं? जहाँ पर जाना आसान ना हो। वहाँ सर्दी इतनी होती है कि खाल को छील डालती है, इसलिए अधिकांश समय घरों में दुबक कर रहना पड़ता है। तीसरा हमारा प्रश्न आता है कि लेखक माने श्रेणी का नाम बौद्धों के माने मंत्र के नाम पर करने के पक्ष में क्यों है। यहाँ पर हम महत्वपूर्ण बात यह बता देते हैं कि माने एक तरह के मंत्रों का नाम होता है जो बौद्ध लोगों का मंत्र होता है। बौद्धों के माने मंत्रों की बहुत महिमा है।
यहाँ मंत्रों का खूब उच्चार और प्रचार हुआ है, इसलिए लेखक का मत है कि माने पहाड़ियों का नाम माने मंत्रों के नाम से ही होना उचित है। यानी कि यह ठीक है कि इन पहाड़ियों का नाम माने के नाम से रखा गया है। माने श्रेणी का नाम जो है वो बिल्कुल सही रखा गया है क्योंकि वहाँ पर इन मंत्रों का जाप होता है। ये माने की चोटियाँ बूढ़े लामाओं के जाप से उदास हो गई हैं। इस पंक्ति के माध्यम से लेखक ने युवा वर्ग से क्या आग्रह किया है? तो लेखक यहाँ पर क्या कहना चाहता है कि माने पर्वत श्रेणियों में बूढ़े लामा रहते हैं और माने मंत्रों का उच्चारण करते हैं। उनके कारण यहाँ का वातावरण अत्यंत गंभीर, बोझिल और उदास हो गया है, क्योंकि बूढ़े लामा रहते थे और यहाँ जीवन की चहल पहल और दिल लगी दिखाई नहीं देती है। इसलिए वह युवक युवतियों को कहता है कि यहाँ पर आए, क्रीड़ा कौतुक करें, प्रेम भरे खेल करें, हंसें, नाचे कूदें और इन चोटियों पर आरोहण।